आइए देखते हैं संविधान की उद्देशिका या प्रस्तावना सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। हमारे संविधान की प्रस्तावना अमेरिका के संविधान से लिया गया था, जबकि प्रस्तावना की भाषा ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया था। संविधान की प्रस्तावना को संविधान का दर्पण भी कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, संविधान सभा के सामने जवाहरलाल नेहरू ने 13 दिसंबर 1946 ईस्वी को संविधान की उद्देशिका को प्रस्तुत किया था, जिसे मोतीलाल नेहरू के द्वारा तैयार किया गया था। नेक्स्ट पॉइंट, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में अब तक मात्र एक बार संशोधन किया गया है। बयालीसवें संवैधानिक संशोधन 1976 के द्वारा किया गया और इस संशोधन के द्वारा प्रस्तावना में तीन शब्द को जोड़ा गया था। नंबर वन समाजवादी, नंबर दो पंथ या धर्मनिरपेक्षता, नंबर थ्री एकता एवं अखंडता। हमारे प्रस्तावना की शुरुआत हम भारत के लोक शब्द से होता है। हमारी प्रस्तावना में सबसे प्रमुख पांच तथ्य इस क्रम में है या इस प्रकार है। नंबर वन संप्रभुत्व संपन्न, नंबर दो समाजवादी, नंबर थ्री धर्मनिरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष, नंबर फोर लोकतांत्रिक, नंबर फाइव गणराज्य। हमारे संविधान की प्रस्तावना को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को मृत्यु मार्ग शुक्ल सप्तमी विक्रमी संवत 2006 को संविधान सभा ने हमारे मूल्य संविधान के साथ साथ प्रस्तावना को आत्मसमर्पित या अंगीकृत एवं अंगीकार किया था। नोट, हमारे मूल संविधान में विक्रम संवत की चर्चा किया गया था, किंतु 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी को राष्ट्रीय पंचांग के रूप में शक संवत को मान्यता दिया गया। नेक्स्ट पॉइंट, हमारे संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित विभिन्न शब्द का अर्थ निम्नलिखित है। हम भारत के लोग शब्द का अर्थ होता है नंबर वन भारतीय संविधान को भारतीय जनता के प्रतिनिधि ने तैयार किया था। नंबर दो संविधान के द्वारा अंतिम संप्रभुता जनता को दिया गया है। नंबर थ्री भारतीय संविधान भारतीय जनता की इच्छा का परिणाम था। नेक्स्ट पॉइंट, संप्रभुत्व संपन्न का अर्थ होता है कि भारत न तो किसी विदेशी राष्ट्र के अधीन रहेगा और न ही कोई अन्य राष्ट्र भारत पर निर्भर करेगा। नेक्स्ट पॉइंट, समाजवादी। समाजवादी शब्द का अर्थ होता है समाज में सभी को एक समान दर्जा देना। यह शब्द हमारे मूल प्रस्तावना में नहीं था, इसे बयालीसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में जोड़ा गया था। हालांकि हमारे संविधान के भाग चार के अंतर्गत राज्य के नीति निर्देशक तत्व के में समाजवादी के लक्षण पहले से ही मौजूद था। भारत में समाजवाद लोकतांत्रिक समाजवाद है, जिसमें गरीबी, असमानता, बीमारी इत्यादि को समाप्त करने की बात कहा गया है। नेक्स्ट पॉइंट, लोकतांत्रिक समाजवाद में मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया गया है, जिसमें सार्वजनिक क्षेत्र एवं निजी क्षेत्र दोनों एक साथ काम करते हुए नजर आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, धर्म पंथ, धर्म या पंथ निरपेक्ष हमारे मूल प्रस्तावना में यह शब्द नहीं था, इसे बयालीसवें संवैधानिक संशोधन 1976 के द्वारा जोड़ा गया था। नेक्स्ट पॉइंट, धर्मनिरपेक्षता का अर्थ होता है भारत का निजी धर्म नहीं होगा, यहाँ सभी धर्मों के प्रति एक समान आदर किए जाएंगे और सरकार के द्वारा सभी धर्मों को एक समान समर्थन दिया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट, लोकतांत्रिक। लोकतांत्रिक शब्द का अर्थ होता है कि संविधान की सारी शक्ति जनता में निहित हो। नेक्स्ट पॉइंट, भारत का लोकतंत्र एक अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है जिसमें संसदीय लोकतंत्र को मान्यता दिया है, जिसके अंतर्गत वयस्क मताधिकार के साथ साथ सामूहिक निर्वाचन कानून की सर्वोच्चता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता इत्यादि व्यवस्था संसदीय लोकतंत्र का लक्षण प्रस्तुत करता है। नेक्स्ट पॉइंट, गणराज्य, जिसका अर्थ होता है भारत में वंशानुगत राजा का व्यवस्था नहीं होगा, बल्कि भारत का राष्ट्राध्यक्ष या राष्ट्रपति भारतीय जनता के द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किए जाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट, भारत के राष्ट्राध्यक्ष का एक निश्चित कार्यकाल होता है जो पाँच वर्ष का होता है। देश की सभी कार्यपालिका शक्ति राष्ट्राध्यक्ष या राष्ट्रपति के अधीन होता है, किंतु वे बिना मंत्रिपरिषद की सलाह पर कार्य नहीं करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, न्याय। हमारी प्रस्तावना में तीन प्रकार के न्याय की चर्चा किया गया है। नंबर वन, सामाजिक न्याय। नंबर दो, आर्थिक न्याय। नंबर थ्री, राजनीतिक न्याय। इन तीनों न्याय की सुरक्षा के लिए मूल अधिकार एवं राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में विस्तृत व्याख्या किया गया है। आर्थिक न्याय नामक शब्द 1917 ईस्वी की रूसी क्रांति या बोल्शेविक क्रांति से लिया गया है। नेक्स्ट, हमारे प्रस्तावना में दिए गए स्वतंत्रता को मूल अधिकार के जरिए सुनिश्चित किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट, हमारे प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व शब्द का प्रयोग सत्रह सौ नवासी ईस्वी की फ्रांस की क्रांति से लिया गया था। नेक्स्ट पॉइंट, समानता। हमारे प्रस्तावना में विभिन्न प्रकार की समानता की चर्चा किया गया। नंबर वन, नागरिक समानता। नंबर दो, राजनीतिक समानता। हमारे मूल अधिकार के द्वारा राजनीतिक समानता को सिद्ध करने के लिए निम्नलिखित प्रावधान किया गया है, जैसे नंबर वन, अनुच्छेद चौदह के अंतर्गत कानून के समक्ष समानता की चर्चा किया गया है।
नंबर दो, अनुच्छेद पंद्रह के तहत जाति, धर्म, लिंग, वंश, जन्म स्थान इत्यादि के आधार पर सार्वजनिक स्थान में जाने आने पर भेदभाव को रोका गया। नंबर थ्री, अनुच्छेद सोलह के अंतर्गत कहा गया है कि जाति, वंश, लिंग एवं जन्म स्थान इत्यादि के आधार पर सार्वजनिक रोजगार या सरकारी नौकरी के मामले में भेदभाव नहीं किया जा सकता है। नंबर फोर, अनुच्छेद सत्रह के अंतर्गत अस्पृश्यता या छुआछूत पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगाया गया है। नंबर फाइव, अनुच्छेद अठारह के अंतर्गत उपाधियों का अंत किया गया है। हमारे संविधान के प्रस्तावना में उल्लेखित दर्शन या आर्थिक, सामाजिक एवं धार्मिक सिद्धांत हमारे संविधान का मूल आधार माना गया है। नेक्स्ट पॉइंट, हमारे संविधान के प्रस्तावना के बारे में ए के स्वामी अय्यर ने कहा कि यह प्रस्तावना संविधान निर्माताओं का दीर्घकालीन सपनों का विचार है। नेक्स्ट पॉइंट, प्रस्तावना के बारे में न्यायमूर्ति हिदायतुल्ला का मानना है कि यह संविधान निर्माता के द्वारा एक विशेष व्यवस्था किया गया है जो अमेरिका की स्वतंत्रता के समान है, किंतु यह अमेरिका की स्वतंत्रता की घोषणा से भी ज़्यादा है। नेक्स्ट पॉइंट, के एम मुंशी के प्रस्तावना के राजनीतिक कुंडली कहा। आर्नेस्ट वर्कर ने संविधान की कुंजी कहा। ठाकुर दास मार्कर ने संविधान की आत्मा कहा। Thank you.